नमस्कार, Himachal Abhi Abhi देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ avantikakhatri और वक्त चर्चा का है। तमाम दर्शकों से आग्रह रहेगा कि आप जल्दी से फेसबुक और यूट्यूब के माध्यम से हमारे साथ जुड़ जाइए। अहम मसले पर आज हम बातचीत करेंगे जिस पर ज़रूरी है आपका साथ। आप जुड़िए फेसबुक और यूट्यूब के माध्यम से हमारे साथ। जुड़ने के बाद आपको रोज़ाना की तरह करना है आसान सा काम, हमारी स्ट्रीम को करें ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और कमेंट करके अपनी राय रखना ना भूलिएगा। स्ट्रीम शेयर ज़रूर कर दें ताकि बाकी लोग भी हमारे साथ जुड़ पाएँ। देखिए, बात आज सियासत की करेंगे क्योंकि सियासी पारा कैबिनेट मंत्री के बयान से बढ़ चुका है और उस बयान के मायने भी बहुत सारे हैं। देखिए, आज बात अफसरशाही को लेकर करें तो एक आरोप जो बीते कुछ समय से आप देख सकते हैं कि सुक्खू सरकार पर भी लग रहा है। उससे पहले जब जयराम सरकार थी तो जयराम सरकार के समय भी ये मुद्दा बहुत उठता था कि सीएम की या बीजेपी की अधिकारियों पर, अफसरों पर कोई पकड़ नहीं है। सीएम sukhwinder singh sukhu की बात करें तो उनकी बारी में भी अब ये प्रश्न जरूर उठ रहा है कि अधिकारियों पर, अफसरशाही पर cm sukhu की भी कोई पकड़ नहीं है और आलम यह है कि अधिकारी अपने स्तर पर जो है वो फैसले लेते हैं, अपने तरीके से, अपने सलीके से सरकार को चलाने की कोशिश कर रहे हैं और अपने अपने तरीके से फैसले ले रहे हैं। सरकार कुछ कहती है तो उन्हें नहीं सुना जाता। और बीते कुछ दिनों में अगर हम एक एग्जाम्पल भी यहाँ पर लें तो एक जो कहीं ना कहीं झलकी कि अफसरशाही पर पकड़ कमज़ोर है, वो एक आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो एक अगर हम पेपर लीक मामले की बात कर लेते हैं तो उसमें कुछ एक बयान सीएम के सामने आते हैं, जैसे सात दिन में जो है रिजल्ट आ जाएगा या फिर और भी कुछ तीन महीने में कोई आयोग, नया आयोग बन जाएगा, लेकिन धरातल पर वो चीज़ें नहीं होती हैं। तो उन चीज़ों से भी ये लग रहा था कि क्या अफसरों को जो निर्देश, जो आदेश दिए जाते हैं, क्या वो उन्हें सुनते नहीं हैं, क्या उन्हें कान के पीछे वो बात को मार देते हैं, या आ, सरकार के साथ जो है तालमेल इस वक्त नहीं बैठ पा रहा अधिकारियों का और सरकार का। खैर, ये बात अब हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि विक्रमादित्य सिंह कांग्रेस के नेता और युवा चेहरे और कहीं ना कहीं राजनीति पर आप कह सकते हैं कि पकड़ भी अच्छी है, मंत्री हैं, कैबिनेट मंत्री हैं और एक ऐसे परिवार से आते हैं जहां पर जिस परिवार में से राजा वीरभद्र सिंह छह बार के मुख्यमंत्री रह चुके हैं। और ये जिक्र हम इसलिए यहाँ पर कर रहे हैं क्योंकि राजा वीरभद्र सिंह के बारे में एक बात जो कही जाती थी कि अफसरों पर राजा वीरभद्र सिंह की जो पकड़ थी वो बहुत खूब थी, वो बहुत बेहतर थी। यानी कि आप ये कह सकते हैं कि अगर वीरभद्र सिंह अफसरों को कोई काम बोल दे तो बहुत कम ऐसे चांसेस होते थे कि वो सही समय पर ना हो पाए या उस काम में किसी तरह की कोई देरी हो या कोई अफसर टाल मटोल कर रहा हो। तो उस आप कह सकते हैं कि वो कहीं ना कहीं विक्रमादित्य सिंह की बात करें तो वो चीज़ उन्होंने देखी है कि किस तरह से अफसरों से उनके पिता काम करवाते थे या किस तरह से अफसरों से काम लिया जाता है। खैर, अब जयराम सरकार के कार्यकाल की बात करें यानी कि पिछले सरकार की, तो भी ये चीज़ देखने को मिली थी कि अफसरों पर कहीं ना कहीं कंट्रोल नहीं है, क्योंकि ऐसा कहा जाता था, क्योंकि जब आप देखिए कोविड का ही टाइम था या उसके अलावा भी आप बात करें, सुबह कुछ और फैसला होता था, शाम ढलते ढलते सरकार का अपना वही फैसला बदल जाता था। सुबह की नोटिफिकेशन किसी चीज़ के लिए हाँ कहती थी, शाम की नोटिफिकेशन किसी चीज़ के लिए ना कर देती थी। तो इस तमाम चीज़ें जब पिछली सरकार में भी हो रही थी तो ये माना जा रहा था कि कहीं ना कहीं तालमेल नहीं है या अफसर सुनते नहीं है या सरकार जो करवाना चाह रही है वो सीधे सीधे बता नहीं पा रही है, कुछ तो गड़बड़ है। और पिछली सरकार पर भी आरोप लगा कि अफसरशाही पर पकड़ नहीं है बल्कि अफसर ही सरकार को चला रहे हैं। अब जब बीजेपी विपक्ष में है तो वो कांग्रेस पर यह आरोप लगाती है कि अफसर ही सरकार को चला रहे हैं। बीते कुछ एक दिनों से आपने देखा, अब ये आपदा की जब स्थिति है हिमाचल प्रदेश में, जब जगह-जगह तबाही बरपी हुई है, तब भी ये बात निकलकर सामने आई कि तब बीजेपी यही आरोप लगा रही है कि सरकार तो अपनी मौज मस्ती में है, लेकिन अधिकारी इस वक्त सरकार को चला रहे हैं, अधिकारी ही इस वक्त आप कह सकते हैं कि काम कर रहे हैं और जैसा वो कहते हैं वैसे ही सरकार डिसीजन ले लेती है। ये सब चर्चा करने के पीछे की वजह ये है, देखिए आपको पता ही है कि बीते दिनों अगर हम बात करें, कैबिनेट मंत्री विक्रमादित्य सिंह दिल्ली गए हुए थे, आ, उनके साथ प्रतिभा सिंह भी थी और दिल्ली में कैबिनेट मंत्री विक्रमादित्य सिंह ने कई नेताओं से, पक्ष विपक्ष के नेताओं से मुलाकात की। उन्होंने कांग्रेस के जो आ, आप कह सकते हैं अध्यक्ष हैं खड़गे, उनसे भी मुलाकात की। उन्होंने बीजेपी में कई केंद्रीय मंत्रियों से मुलाकात की, सड़क परिवहन मंत्री से मुलाकात की और भी बहुत सारे जो है उन्होंने नेताओं से मुलाकात की। और अब दिल्ली से जब विक्रमादित्य सिंह लौटे तो काफ़ी गुस्से में नजर आए। एक और तो जहां उन्होंने बात की कि किस तरह से पीडब्ल्यूडी विभाग के लिए क्या कुछ वो दिल्ली में चर्चा करके आए हैं, इस आपदा की स्थिति में दिल्ली में उन्होंने तमाम नेताओं से, मंत्रियों से क्या कुछ बातचीत की और क्या कितनी राहत वो लाने की कोशिश कर रहे हैं। वहीं दूसरी ओर एक जो बहुत अहम पॉइंट उन्होंने आज कहा कि ये उन्होंने ये स्पष्ट तौर पर अधिकारियों को चेतावनी दी है कि अधिकारी लक्ष्मण रेखा लांघने की कोशिश ना करें। अधिकारियों के लिए मान सम्मान है और लेकिन ये भी ज़रूरी है कि अधिकारी और सरकार के बीच में एक समन्वय हो। और यही बात है कि बीजेपी यानी कि जो विपक्ष है वो ये आरोप लगा रहा है कि सरकार और अधिकारियों के बीच में समन्वय नहीं है। और, और आज खुद विक्रमादित्य सिंह ने इस बात को मीडिया के आगे कहा कि ये बहुत ज़रूरी है कि सरकार और अधिकारियों के बीच में समन्वय हो, मगर कुछ अधिकारी लक्ष्मण रेखा लांघने की कोशिश कर रहे हैं जो कि बर्दाश्त नहीं की जाएगी। मामले को सीएम के सामने भी उठाने की कोशिश की उठाएंगे, ये भी उन्होंने कहा। हालांकि उन्होंने ये स्पष्ट नहीं किया है कि आखिर दिल्ली में, दिल्ली से लौटने के बाद या दिल्ली में ऐसा क्या हुआ कि उन्हें अब ये लग रहा है कि कहीं ना कहीं अधिकारी मनमर्जी कर रहे हैं। क्योंकि एक जो बड़ी बात उन्होंने आज कही वो ये कही कि देखिए यहाँ पर प्रपोजल तैयार होते हैं, हिमाचल प्रदेश में अधिकारी प्रपोजल तैयार करते हैं, लेकिन परवाणु में हिमाचल की सीमा पार करते करते वो प्रपोजल भी बदल दिया जाता है। तो इस अगर आप इस शब्द, इस आप वाक्य को समझे तो ये वाक्य बहुत सारी, बहुत सारे सवाल खड़े कर रहा है कि क्या शिमला में कुछ और प्लानिंग होती है और दिल्ली पहुंचते पहुंचते क्या क्या सारी सिचुएशन बदल जाती है? क्या जो जो चर्चा शिमला में नेताओं के साथ या बाकी पूरे विभाग के साथ हुई होती है, क्या उसमें किसी तरह का कोई फेरबदल हो जाता है? क्या सरकार जो यहाँ से करने को भेजती है या सरकार जिस चीज़ पर यहाँ से मोहर लगाकर आगे भेजती है, क्या एंड तक वो चीज़ें वैसे, वो बातें वैसे नहीं पहुंच पा रही हैं? जो विक्रमादित्य सिंह ने आज एक बात कही है, कहीं ना कहीं उसके मायने यही निकल रहे हैं कि अधिकारी प्रपोजल यहाँ तैयार करते हैं, लेकिन परवाणु में हिमाचल की जैसे ही सीमा पार होती है तो सीमा पार करते करते वो पूरा का पूरा प्रपोजल भी बदल जाता है। अब ये बात उन्होंने कही दिल्ली से ठीक वापस लौटकर आने पर। तो क्या दिल्ली में विक्रमादित्य सिंह को कुछ ऐसी बातें पता लगी जिससे कहीं ना कहीं उन्हें ये लगा कि अधिकारी अपनी मनमर्जी कर रहे हैं? ये भी एक सवाल है। हालांकि इस पूरे मसले पर विक्रमादित्य सिंह ने कुछ क्लियरली तो नहीं बोला, लेकिन जितना भी बोला उससे ये ज़रूर स्पष्ट है कि अधिकारियों को लेकर विक्रमादित्य सिंह काफ़ी गुस्से में है, क्योंकि कुछ एक चीज़ें ऐसी हुई हैं जो सही नहीं थी। उन्होंने स्पष्ट तौर पर यह भी कहा कि देखिए, चुने हुए प्रतिनिधियों को दरकिनार कर अधिकारी सरकार चलाने की कोशिश ना करें। अफसरशाही सरकार को अब ये नहीं बताएगी कि उन्हें क्या करना है और क्या नहीं। कड़क तेवर थे विक्रमादित्य सिंह के, मिजाज यहाँ पर आप कह सकते हैं तलख था और सीधी सीधी चेतावनी तमाम उन अधिकारियों को जो कहीं ना कहीं अपनी मनमर्जी कर रहे हैं। सुनिए विक्रमादित्य सिंह ने क्या कुछ कहा है।
चाहता हूँ। I have highest regard. When I say highest, I mean the highest regard for the for the bureaucracy of the state. प्रदेश की जो अफसरशाही है उनके लिए मेरे मन में और हमारे मन में बहुत मान सम्मान है, because we understand that for a successful government there has to be equal coordination between the government, that is the elected government, and the bureaucracy. मगर मैं, मैं ये कह देना चाहता हूँ कि जिस तरीके से कुछ अधिकारी अपने को जो है लक्ष्मण रेखा को लांघने का कार्य कर रहे हैं और इस चीज को हम टॉलरेट नहीं करने वाले। ये मुझे कुछ चीजों से ये ज्ञात हुआ है कि कुछ प्रपोजल्स यहाँ बनाए जाते हैं और परवानू लांघते लांघते दिल्ली पहुंचते पहुंचते वो बदल जाते हैं। मैं इस चीज के बारे में ज्यादा जो है वो लंबी बात नहीं कहना चाहता हूं और मैं ये साफ शब्दों में कह देना चाहता हूं कि we are a elected government, we have been elected by the people of the state. The bureaucracy will not dictate us कि हमको कैसे काम करना है और कैसे काम नहीं करना है। ये चीजें इंस्टेंसेस जो हो रही है, मैं मुख्यमंत्री जी से कि मैं मुख्यमंत्री जी के ध्यान में इस चीज इस विषय को लेकर आऊंगा, मगर ये चीज हम टॉलरेट करने वाले नहीं है। We are there because of the people of Himachal Pradesh. We are elected from our Vidhan Sabha constituencies and we have to raise the voice of the people of Himachal Pradesh. कोई अगर ये अफसर सोचे कि वो अपने उससे हमारी आवाज को दबा देगा तो हम दबने वालों में से नहीं है। और मैं इस विषय को पूरी गंभीरता से मुख्यमंत्री जी के समक्ष उठाऊंगा कि इस तरीके से जो अफसरशाही ये करने की कोशिश कर रही है, हम इस चीज को बिल्कुल भी टॉलरेट करने वाले नहीं हैं। Thank you.
Sir ये क्या आपने अफसरशाही को लेकर भी सवाल खड़े किए हैं, क्या आपको लगता है कि डिपार्टमेंट के जो हेड्स हैं वो जो डिस्कशन होती है चाहे कैबिनेट होती है?
देखिए, मेरा कंसर्न है, मैंने मैं इस चीज़ पे ज़्यादा विस्तृत तौर से बात नहीं करना चाहता हूँ। मैं इस विषय को मुख्यमंत्री जी के समक्ष उठाऊंगा, मगर as I said, we are elected and we have to work for the will of the people of the state.
तो सुना आपने क्या कुछ यहाँ पर विक्रमादित्य सिंह ने कहा। सीधे तौर पर अधिकारियों को चेतावनी, सीधे तौर पर अधिकारियों को आ, ये स्पष्ट तौर पर कह दिया है कि लक्ष्मण रेखा लांघने की कोशिश ना करें। जाहिर सी बात है, विक्रमादित्य सिंह की ओर से जब ये बयान आया है तो कहीं ना कहीं सियासी पारा बढ़ेगा ही बढ़ेगा, क्योंकि चाहे विक्रमादित्य के आप बयानों की बात कर लीजिए या सोशल मीडिया पर अगर वो कुछ लिखते भी हैं तो उसकी खूब चर्चा होती है। और इस बार तो उन्होंने एक बड़ी स्टेटमेंट दे दी है, सरकार में रहते हुए स्पष्ट तौर पर इस ओर इशारा किया है कि कहीं ना कहीं अधिकारी मनमानी कर रहे हैं और चुने हुए प्रतिनिधियों को अपने तरीके से चलाने की कोशिश कर रहे हैं या फिर सरकार को अपने तरीके से चलाने की कोशिश कर रहे हैं। बयान बड़ा है तो आने वाले दिनों में बवाल भी बढ़ सकता है और इसकी शुरुआत कहीं ना कहीं होती हुई नजर भी आ रही है। jairam thakur की बात करें, पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके हैं, अभी नेता प्रतिपक्ष हैं। लगातार jairam thakur ये आरोप कांग्रेस पर बीते दिनों लगाते गए कि लगा रहे थे कि अगर हम बात करें तो कहीं ना कहीं ये देखा जा रहा है कि कांग्रेस में इस वक्त अधिकारी अपनी मनमर्जी कर रहे हैं, सरकार का अधिकारियों पर कोई नियंत्रण नहीं है। और यही बात एक बार आज जब विक्रमादित्य सिंह ने कही तो jairam thakur ने स्पष्ट तौर पर कहा कि देखिए अब तो खुद मंत्री बेबस हो चुके हैं और ऐसे क्या नौबत आ गई कि मंत्री को यहाँ पर बंद कमरे में अधिकारियों को निर्देश देने की बजाय मीडिया में आकर जो है ये जताना पड़ रहा है, ये आदेश अधिकारियों को देने पड़ रहे हैं या ये चेतावनी अधिकारियों को देने पड़ रही है कि वो अपनी मन मर्जी ना करें, ये jairam thakur ने कहा। और साथ ही आगे उन्होंने ये भी कहा कि देखिए ये जो चीज़ें इस वक्त हो रही हैं, जिस तरह से कांग्रेस के एक मंत्री कह रहे हैं अधिकारियों को लेकर, इससे ये स्पष्ट हो गया है कि कांग्रेस में ना तो अधिकारियों और मंत्री या नेताओं के बीच में तालमेल है, ना मुख्यमंत्री और मंत्रियों के बीच में तालमेल है, क्योंकि अगर तालमेल होता तो स्थिति इतनी बिगड़ती नहीं या स्थिति ये नहीं आती कि कैबिनेट मंत्री को सीएम के सामने या अधिकारियों के पास अपनी बात रखने रख, रखने से पहले जो है वो कहीं ना कहीं मीडिया के बीच में आके सार्वजनिक तौर पर ये बता रहे हैं कि अधिकारी मनमर्जी कर रहे हैं। ये अब कहीं ना कहीं देखिए विपक्ष इसे जरूर मुद्दा बनाने की कोशिश करेगी, क्योंकि लगातार बीजेपी के अगर आप विधायकों की बात करें तो वो यही कह रहे हैं कि सरकार का कंट्रोल नहीं है, सरकार अपने में ही मस्त है, आ, किसी तरह की कोई फिक्र नहीं है, अधिकारी कुछ कह रहे हैं, सरकार कुछ कह रही है, मंत्री कुछ कह रहे हैं, सीएम कुछ कह रहे हैं। और अब ये बीजेपी को एक और बड़ा मुद्दा आप कह सकते हैं कि मिल गया है। न केवल jairam thakur बल्कि कुछ और बीजेपी विधायकों ने भी सरकार को घेरा और स्पष्ट तौर पर कहा कि देखिए हिमाचल की बात करें तो हिमाचल को केंद्र देना तो बहुत कुछ चाहता है, बहुत सारे फंड्स देना चाहता है, लेकिन क्योंकि तालमेल ही नहीं है अधिकारियों के बीच में, सरकार के बीच में, तो फाइलें ही सही समय पर नहीं बन पाती, फाइलें सही समय पर नहीं मिल बन पाती तो दिल्ली पहुंच नहीं पाती हैं। और जब तक सही जानकारी नहीं पहुंचेगी, सब तक जब तक सही तथ्य नहीं पहुंचेंगे तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं या बहुत सारे प्रोजेक्ट्स ऐसे हैं जो हिमाचल के लिए केंद्र भेजना तो चाहता है लेकिन वो हिमाचल पहुंच ही नहीं पाते, ना तो अच्छे फंड पहुंच पाता है और ना ही बाकी तमाम जो चीज़ें हैं, क्योंकि उससे जुड़ी हुई जानकारियां ही यहाँ से वहाँ सही तरीके से नहीं पहुंचती हैं। कुल मिलाकर अगर आप बात करें तो एक बार फिर अफसर शाही वर्सेस सरकार होता हुआ नजर आ रहा है और दूसरी ओर विपक्ष यानी कि बीजेपी अब इस मुद्दे को और घुमाने की या और बढ़ावा देने की कोशिश करता हुआ नजर आ रहा है। खैर, सरकार और मंत्रियों के बीच में, सीएम और मंत्रियों के बीच में तालमेल है या फिर नहीं, ये तो समय-समय पर जाहिर होता भी रहा है। कुछ एक फैसले ज़रूर ऐसे आए हैं दोनों के बीच के कि सीएम कुछ कहते हैं, मंत्री कुछ कहते हैं, या फिर एक मंत्री कुछ बयान देते हैं, दूसरे मंत्री कुछ और ही बयान देते हैं। तो ये चीज़ें ज़रूर सुक्खू सरकार में हुई हैं, लेकिन ये कोई बड़ी बात नहीं है क्योंकि जयराम सरकार के कार्यकाल में भी ये बात होती थी और दोनों के ही कार्यकाल में अब ये बात ज़रूर कही जा रही है कि अफसरशाही पर क-, जो, अम, आप कह सकते हैं कि पकड़ है वो कमज़ोर है, और अगर अफसरशाही पर क-, पकड़ जो है वो कमज़ोर हुई तो जाहिर सी बात है सीधा-सीधा असर जो है वो जनहित के जितने भी काम होंगे उन पर पड़ेगा। खैर, विक्रमादित्य सिंह की ओर से जो बयान आया है उसके बाद सियासी पारा भी बढ़ चुका है और काफ़ी ज़्यादा बवाल होने के भी चांसेस बने हुए हैं। अब देखना आगे ये है कि विक्रमादित्य ने आज तो क्योंकि खुलकर कोई मसला ऐसा नहीं बताया जिसके चलते उन्हें ये लगा कि कहीं ना कहीं अधिकारी मनमर्जी कर रहे हैं, मगर देखना ये है कि जब वो सीएम से इस पूरे विष-, विषय पर चर्चा करते हैं या सीएम की ओर से इस पूरे मसले पर क्या स्टेटमेंट आती है, तो निगाहें अब सीएम की स्टेटमेंट पर भी टिकी रहेंगी और निगाहें अब इस बात पर भी टिकी रहेंगी कि आगे विक्रमादित्य सिंह इस पूरे मसले को लेकर क्या कुछ कहते हैं। खैर, आप हमें ज़रूर बताइएगा, अपनी राय ज़रूर रखिएगा। क्या आपको भी लगता है कि कहीं ना कहीं जो विक्रमादित्य सिंह कह रहे हैं वो सही है? क्या इस वक्त अफसर, अ, अफसरशाही जो है वो हावी होती हुई नजर आ रही है सरकार पर? ज़रूर राय रखिएगा। विपक्ष के आरोपों पर भी आप अपना कमेंट जो है वो हमें फेसबुक और यूट्यूब के ज़रिए करके ज़रूर बताइएगा। और इसी के साथ फिलहाल अभी मैं आपसे लेना चाहूँगी इजाज़त। नमस्कार।